विमला जी अपना चश्मा ठीक करते हुए हॉल में आई और अपने बेटे को देखते हुए कहने लगी, बेटा समीर, मुझे कुछ रुपयों की ज़रूरत है, जरा मेरा ATM कार्ड तो देना। उनका बेटा समीर चिढ़ गया और कहने लगा, माँ, हम तुम्हारी इतनी सेवा करते हैं, तुम्हारा इतना ध्यान रखते हैं तो तुम्हें अपना ATM कार्ड लेने की क्या ज़रूरत है? तुम्हें जो चाहिए मुझे बोलो, मैं लेता आऊँगा। यह बात सुनकर विमला जी थोड़ी हैरान रह गई। फिर वो कहने लगी, बेटा, आजकल मुझे ठीक से कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, लगता है मेरे चश्मे का नंबर बढ़ गया है, मुझे थोड़ा चेकअप करवाना है और अपने लिए कुछ सामान भी खरीदने हैं, तो तुम मुझे मेरा ATM कार्ड दे दो। समीर गुस्से में कहने लगा, माँ, बुढ़ापे में तुम ATM कार्ड लेकर क्या करोगी? कहीं भी फालतू का खर्च कर दोगी। देखो माँ, अगर तुम चाहती हो कि हम हमेशा तुम्हारी ऐसी ही सेवा करें, दिल से तुम्हारा सम्मान करें, तो तुम हमेशा के लिए ये ATM कार्ड मेरे पास ही रहने दो। मैं तुम्हें कुछ रुपए दे देता हूँ, तुम जाकर डॉक्टर से दिखा लो। यह सुनकर विमला जी को बहुत तेज गुस्सा आया। उनके अकाउंट में उनकी पेंशन के रुपए आते थे और अपने ही रुपए को निकालने के लिए उन्हें इस तरह बेटे से ATM कार्ड मांगना पड़ रहा था तो उन्हें बहुत तेज गुस्सा आ गया था। उन्होंने बेटे को सबक सिखाने के लिए कहा, कोई बात नहीं बेटा, मुझे रुपए नहीं चाहिए। इतना कहकर वह कमरे में चली गई तो समीर खुश हो गया और मन ही मन सोचने लगा कि यह हुई ना बात, मैंने तो सारे रुपए ही बचा लिए। फिर वह खुशी खुशी ऑफिस चला गया। बेटे को सबक सिखाने के लिए विमला जी दोपहर में बैंक गई। वहां पर जाकर उन्होंने अपना कार्ड ब्लॉक करवाया और नया कार्ड इशू करवा लिया। इसके साथ ही उन्होंने बैंक से दस हजार रुपये भी निकाल लिए थे ताकि वह अपने ज़रूरी खर्च चला सके। जब समीर को यह सब पता चला तो वह गुस्से से बौखला गया और अपनी माँ से कहने लगा, माँ, यह आपने क्या किया? आपने अपना कार्ड ब्लॉक कर दिया और नया कार्ड इशू करवाया है। उसकी माँ कहने लगी, हाँ बेटा, वो अकाउंट मेरा है तो अब से मेरा ATM कार्ड मेरे पास ही रहेगा। इतने दिनों तक मैंने तुम्हें खुली छूट दे रखी थी, लेकिन तुम तो नाजायज़ फ़ायदा ही उठाने लगे। समीर ने बहुत कुछ कह सुनाया, लेकिन विमला जी ने भी ठान लिया था कि अब अपने रुपए पैसे पर वह खुद का ही अधिकार रखेंगी, इसलिए समीर भी खामोश हो गया था। वैसे भी वह माँ से ज़्यादा बहस करके अपना और नुकसान नहीं करना चाहता था, क्योंकि उसने देख लिया था कि माँ का गुस्सा कितना तेज है। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, बिमला जी ने अपने लिए जो फैसला लिया था वह सही था या नहीं? अपने विचार कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मेरी लिखी हुई और नई कहानियों के लिए लाइफ Tells चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। धन्यवाद।